मैं विशेक त्यागी IPL 2022 की चर्चाएं अब चलने लगी है IPL 2022 को लेकर लगातार खबरे आती जा रही है अब 15 तारिक को हर टीम को अपने अपनी जो रिलीज खिलारियों की लिष्ट है वो सोपनी है रिटेन खिलारियों के बारे में बताना है लेकिन उससे पहले KKR की टीम को बड़ा जटका लगा है जाहिद तोर पर KKR के दो बड़े खिलारियों ने बड़े इस्टार खिलारियों ने धुआधार खिलारियों ने टीम को छोड़ दिया और टीम को नहीं बलकि IPL 2023 को ही छोड़ दिया है और कह दिया है मतलब यह ऐलान कर दिया है कि वो IPL 2023 में शिरकत नहीं करेंगे IPL 2023 में किसी भी टीम की तरफ से नहीं खेलेंगे जाहिए तोर पर यह जो बड़ा ऐलान है दो बड़े खिलारियों का यह IPL 2023 के लिहास से बहुत बड़ा ऐलान माना जा रहा है दरसल आपको पता है कि IPL 2023 में मिनी ओक्षन होगा बड़ा ओक्षन नहीं होगा तो ऐसे में तमाम जो टीमें हैं वो अपने अपने रिलीज और रिटेन खिलारियों के बारे में बता रही है लेकिन उससे पहले ही केके आर के खिलारियों विकेट के पर बहले बास सेम बिलिंग्स ने ऐलान कर दिया है कि वो IPL 2023 में नहीं खिलेंगे जाहिर तोर पर ये एक बड़ा ऐलान माना जा रहा है हालनकि अब से पहले भी कई इस तरीके के खिलारियों ने ऐलान किया है जब IPL ना खिलने का उलों ने इस तरीके की बात बोली बात बैनिश्टोक की कर लीजे सेम करन की कर लीजे आईपिल 2022 में दोनों ने खिलने से मना कर दिया था अब सेम बिलिंग्स ने भी IPL 2023 में खिलने से मना कर दिया और दूसरे खिलारी KKR की Pat Cummins Pat Cummins के बारे में आपको पता है कि उनको कप्तान बनाया गया है उस्टेलियाई टीम का और शांदार खिलारी है टेटविंटी विशुकप 2022 में शिरकत की थी लेकिन अब Pat Cummins ने भी IPL 2023 को खेलने से मना कर दिया उसके पीछे का उन्होंने रीजन बताया है कि वो अपने क्रिकेट को बहतर आपने देश के क्रिकेट को बहतरी के लिए वो ये फैसला ले रहे हैं जाहर तोर पर ऐसे आपसे पहले इस तरीके के फैसले कई खिलारियों ने लिए हैं बात उस्टेलिया की करिए इंगलेंड की करिए वीडियो चलेगे हो तो लाइक करेगा शेयर करेगा इसी तरीके कि आईपेल 2023 के अब्रेट के लिए चैनल को सब्सक्राब जरू कर लीजेगा थैंक यू